धान की फसल को ब्लास्ट रोग काफ़ी ज़्यादा प्रभावित करता है, जिसमें leaf blast, neck blast, collar blast और पेनिकल ब्लास्ट शामिल होते हैं। ये चारों स्टेजों पर होते हैं। शुरुआती अवस्था में लीफ ब्लास्ट, इसके बाद नेक ब्लास्ट, फिर कॉलर ब्लास्ट, लास्ट में पेनिकल ब्लास्ट रहता है। आज हम इसी पर चर्चा करने वाले हैं, कौन सी दवा का प्रयोग करना चाहिए, कैसे आप इसको पता कर सकते हैं, इसको आने से किन दवाओं से रोक सकते हैं। ये अगर हमारी फसल में ब्लास्ट रोग लगते हैं तो करीब 80% तक हमारी फसल को नुकसान पहुंचाते हैं। शुरुआती अवस्था में कुछ जगहों पर खेत के किसी भागों पर कहीं-कहीं पर आपको दिखाई देगा, इसके बाद धीरे-धीरे पूरे खेत में फैल जाएगा और हमारी पूरी की पूरी फसल को चौपट कर सकता है। इसके लिए आप जो सालसा और गेनेक्सा नाम की जो दवा आती है इनका प्रयोग कर सकते हैं। इससे पहले आपको हम बता दें क्या-क्या आपको करना होगा, कैसे आप इसकी पहचान कर सकते हैं। शुरुआती अवस्था में पत्तियों पर आपको भूरे रंग के दाग धब्बे दिखाई देंगे, नाव के आकार के धीरे-धीरे आकार बढ़ते जाते हैं, पत्तियां सूख जाती हैं। इसी तरह से जो नेक ब्लास्ट होता है, धान की जो बाली होती है उसकी गर्दन को तोड़ देता है, वहाँ पर सड़न शुरू कर देता है। कॉलर ब्लास्ट में भी जो फ्लैग लीफ होती है वो सड़ने लगती है और दाने खराब होने लगते हैं। सबसे खतरनाक जो पेनिकल ब्लास्ट सबसे लास्ट में लगता है, दाने भराव के समय जब दुधिया अवस्था में होती है। वीडियो में दिखाया गया जो खेत है उसमें ब्लास्ट रोग लगा है, जो पेनिकल ब्लास्ट, इसमें दाने बेरंग के हो जाते हैं, काफ़ी काले दिखाई देंगे और खोखले दिखाई देंगे, दानों का भराव बिल्कुल भी नहीं होता। ये सबसे खतरनाक बीमारी होती है। इनका समय पर निरीक्षण करके आप अपनी फसल में सालसा और गेनेक्सा नाम की दवा का प्रयोग कर सकते हैं। पैंसठ दिन की प्लस होने पर आप कभी भी इसका प्रयोग कर सकते हैं, जिससे आप अपनी फसल को इन रोगों से बचा सकते हैं। सालसा में पिकोक्सी स्ट्रोबिन छः पॉइंट अठहत्तर परसेंट, ट्राईसाइक्लोजोल बीस पॉइंट तैंतीस परसेंट एस सी फार्म में आता है, जिसका आप चार सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से प्रयोग कर सकते हैं। गेनेक्सा आपको पाँच सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से मिलानी है। पचास एम एल आप कोई भी चिपकू मिलाकर प्रयोग करेंगे तो इन रोगों से छुटकारा प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो में दी गई जानकारी यूजफुल लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में जय जवान जय किसान लिखें। धन्यवाद।